Hello friends, Madhumitar little kitchen में welcome. मैं हूं मधुमिता। आज मैंने और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं शेयर कर रही हूँ बहुत बढ़िया सा एक Healthy Breakfast की रेसिपी, वो भी बिना ऑयल की। बहुत ही सिंपल रेसिपी है और healthy भी है। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा ये ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। पाँच से सात मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और ऑयल भी नहीं लगेगा। Simple recipe, simple ingredients, healthy भी होगा और टेस्टी भी होगा। सो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। चलो फिर ये बढ़िया सा रेसिपी शुरू करते हैं। healthy और बिना ऑयल के ब्रेकफास्ट बनाना तो बहुत ईजी है, चलो फिर ट्राई करते हैं। तो ये ब्रेकफास्ट बनाने के लिए सबसे पहले देखिए मैंने एक बर्तन लिया, इसके ऊपर डाल देती हूँ एक कप ये रवा मतलब सूजी, बारीक या मोटा कुछ भी ले सकते। इसी के साथ ही मैंने डाल देती हूँ दो से तीन चम्मच दही। दही के साथ ही मैंने डाल देती हूँ थोड़ी सी पानी। पानी का क्वांटिटी एक साथ में ज़्यादा नहीं डालेंगे। पहले देखिए एक कटोरी मैंने पानी डाल दिया, मतलब आधा मैंने आधा कप कटोरी दही लिया था, उसी हिसाब से एक कटोरी पानी डाली हूँ। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं चाहिए। तो ये देखिए अच्छी तरह से मिला रही हूँ। थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो इसीलिए मैंने और थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। एक साथ में ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, लेकिन ये जो सूजी है ना थोड़ा सा पतला बैटर पहले बनाना चाहिए, ऐसे फिर बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा हो जाए, क्योंकि सूजी जो है वो पानी सूखेगा। तो ये देखिए इस तरीके का बैटर होना है। अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। अभी मैंने इसके साथ मिलाऊंगी स्वाद अनुसार नमक। पहले नमक मिला देती हूँ, दूसरा कुछ इंग्रेडिएंट्स अभी नहीं डालूंगी। तो स्वाद अनुसार नमक डाल देती हूँ। अच्छी तरह से मिला के इसको ढक के कम से कम दस मिनट रेस्ट होने के लिए रख देती हूँ। अच्छी तरह से अगर इसको दस मिनट ढक के रखेंगे ना, रियली बहुत बढ़िया सा फुला फुला ये ब्रेकफास्ट बनेगा। तो इसीलिए ढक के जरूर दस मिनट रखना। तो ये देखिए अच्छी तरह से मिला ले। अब मैंने ढक देती हूँ। तो ये जब तक रेस्ट हो रहा है, मतलब दस मिनट रेस्ट हो रहा है, तब तक देखिए मैंने यहाँ पे जैसे नॉर्मल घर में प्लेट होता है ना कटोरी वाला, इस तरीके का मैंने प्लेट यूज़ कर रही हूँ ये नाश्ता मतलब ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। तो इसके ऊपर थोड़ा सा पहले ऑयल ब्रश कर लेती हूँ। तो ये देखिए कोई भी प्लेट ले सकते हो, मैंने थोड़ा सा इस तरीके का प्लेट यूज़ कर रही हूँ। तो इस प्लेट को मैंने अच्छी तरह से ऑयल ब्रश कर लिया। अब देखिए दस मिनट के बाद ये वाला जो बैटर है, तो ये देखिए मैंने इसके साथ मिला रही हूँ थोड़ी सी बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप इस नाश्ता को और थोड़ा सा ज़्यादा रिच करने के लिए थोड़ा सा तड़का भी डाल सकते हैं। जैसे हम लोग सरसों की दाने, जीरा, थोड़ा सा दाल वगैरह डाल के हम लोग तड़का लगाते हो, तो इसी तरीके के तड़का भी लगा सकते हो, मतलब इसके साथ मिला सकते हो। लेकिन मैंने बिना ऑयल की यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ। खाने में ऐसा ही बहुत टेस्टी बनेगा, तो इसीलिए मैंने दूसरा कहने कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। अब मैंने डालूंगी थोड़ी सी ज़्यादा नहीं, देखिए एक चिमटी खाने का सोडा। खाने का सोडा या इनो कुछ भी डाल सकते, अच्छी तरह से मिला लीजिए। रियली बहुत ही बढ़िया सा ब्रेकफास्ट बनेगा, मतलब healthy भी बनेगा। जो लोग डाइट करते हैं, मतलब ऑयल वगैरह नहीं खाते हैं, उन लोगों के लिए तो बहुत ही बढ़िया सा है। तो ये देखिए अच्छी तरह से इसका कंसिस्टेंसी बन गया। इस तरीके का बैटर बनाना है। अब मैंने इस बैटर को भर के देखिए इस प्लेट के ऊपर डाल रही हूँ।
आप कोई भी नॉर्मल कटोरी यूज़ कीजिए, रियली बहुत बढ़िया सा मस्त बनेगा। तो इसी तरीक़ा से मैंने भरपूर डाल दिया। आप चाहे तो थोड़ा सा कम भी डाल सकते हैं, लेकिन इसमें क्या होगा, एक साथ में बहुत बढ़िया सा परफेक्ट बड़ा बड़ा ये ब्रेकफास्ट बनेगा। तो मैंने चार जो प्लेट लिया था, चारों प्लेट में मैंने भर के पूरा बैटर डाल दिया। तो ये देखिए इसी तरीक़े से मैंने चारों प्लेट में डाल दिया। अब थोड़ा सा इस प्लेट को टैप कर लेती हूँ, जैसे हम लोग नॉर्मली केक वगैरह बनाते हैं ना, थोड़ा सा टैप करने से क्या होगा, बहुत बढ़िया सा ये फूलेगा। तो इसी तरीक़ा से मैंने पूरा प्लेट को टैप कर लेती हूँ। अब देखिए इधर मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। एक कढ़ाई में पानी डाले, अच्छी तरह से उबाला गया। अब मैंने इसके ऊपर रख देते हुए एक ये झारी वाला प्लेट, इसके ऊपर रखते हो ये जो बैटर वाला प्लेट। रियली इस तरीक़ा से बना के देखिए, दूसरा कोई साँचा भी नहीं चाहिए, बहुत आसानी से बना सकते हैं। आप लोग नॉर्मली जिस तरीक़े से स्टीम देते हो उसी तरीक़े से स्टीम दे सकते हैं। नॉर्मली इसको स्टीम ही देना है। तो ढक के कम से कम 10 मिनट मीडियम हीट के इसको पकाते हो। 10 मिनट के बाद देखिए अच्छी तरह से ये ब्रेकफास्ट बन गया, मतलब अच्छी तरह से पक गया, कितना बढ़िया सा फूल गया देखिए। तो मैंने तीन प्लेट एक बार से बनाए थे, दूसरा प्लेट एक बच गया था, उसको भी मैंने इसी तरीक़ा से पका लेती हूँ। अब देखिए मैंने इसको अनमोल करूँगी, थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ही इसको अनमोल करना है। आप देखिए मैंने इस प्लेट को अनमोल करते हो, लेकिन ज़रूर ध्यान रखना गरम गरम अगर इसको अनमोल करेंगे तो टूट सकते हैं। ठंडा होने के बाद ऑटोमेटिकली देखिए साइड से मैंने थोड़ा सा इसी तरीके से प्रेस करे, ऑटोमेटिकली निकल के आ रही हो। थोड़ा सा ऑयल ब्रश करने से ऐसे ही आसानी से निकल जाएगा। ऐसे देखिए थोड़ा सा नाइफ के हेल्प से आप घुमा लीजिए, रियली बहुत बढ़िया सा परफेक्ट ये सॉफ्ट इंस्टेंट नाश्ता बन गया। तो मैंने नीचे की तरफ भी दिखाते हो कितना बढ़िया था स्पंजी बनी है। ये देखिए शेप भी कितना मस्त आए है ना। रियली इस तरीक़ा से आप लोग नाश्ता घर में आसानी से बना सकते हैं। आप चाहे तो ऐसा ही खा सकते हैं, ऐसा फिर इसको थोड़ा सा ऑयल डाल के फ्राई कर सकते हो, लेकिन मैंने healthy बना रही हूँ तो इसीलिए नॉर्मली इसको ऐसा ही खाएंगे थोड़ा सा हरा चटनी के साथ। ऐसे नॉर्मली उतना अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन देखिए मैंने एक ख़ास तड़का बनाती हूँ, मतलब इस तरीके से अगर बनाएंगे ना रियली ये नाश्ता बहुत ही मस्त लगेगा। तो देखिए मैंने कैसे बनाती हूँ। तो एक कटोरी में डाल देती हूँ यहाँ पे थोड़ी सी टमाटर का पाउडर, थोड़ा सा खट्टा होगा तो एक चम्मच भर के मैंने डाल ली टमाटर पाउडर और डालूंगी थोड़ी सी मिर्चा पाउडर। आप चाहे तो थोड़ा सा शुगर पाउडर ऐसे दूसरा कुछ मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने ये टमाटर पाउडर और थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डाल के अच्छी तरह से मिला दिया। अब देखिए मैंने इस नाश्ते में इस तरीक़ा से ऊपर थोड़ा सा डाल देती हूँ। खाने में भी टेस्टी होगा, देखने में रियली बहुत बढ़िया सा लगेगा। और ये टमाटर पाउडर और मिर्ची पाउडर का जो टेस्ट है ना, खट्टा और तीखा वाला, रियली बहुत ही बढ़िया सा मस्त लगे क्योंकि हम लोग इस नाश्ता बनाने के लिए मिर्ची वगैरह यूज़ नहीं किया। आप चाहे तो ऐसा ही healthy बना सकते, ऐसा पर इसको थोड़ा सा तड़का भी लगा सकते। मतलब फ्राई पैन में थोड़ा सा ऑयल डाल के, थोड़ा सा तिल्ली, जीरा, सरसों वगैरह डाल के भी, कारी पत्ता डाल के इसको थोड़ा सा फ्राई भी कर सकते हैं। मैंने काट के भी दिखाती हूँ इसका अंदर का टेक्सचर और हरा चटनी के साथ कैसा लगता है वो भी मैंने चलिए दिखाती हूँ। तो इस तरीके से आप लोग सर्व कीजिए, वो भी बहुत मस्त लगेगा देखने में और टेस्टी भी लगेगा। ऐसे इस वाला ब्रेकफास्ट मतलब दही के साथ, ऐसा फिर हरा चटनी के साथ सबसे अच्छा लगता है। दही के साथ भी बहुत बढ़िया सा मस्त लगता है। तो देखिए मैंने सर्व किया ये वाला नॉर्मल घर का जो हरा चटनी होता है ना, पुदीना धनिया का, उस चटनी के साथ सर्व किया। अब मैंने काट के भी दिखाती हूँ। तो देखिए कितना बढ़िया सा मस्त फूले फूले ब्रेकफास्ट आसानी से बन गया। चटनी के साथ खाइए, ऐसा फिर दही के साथ खाइए, रियली बहुत ही मस्त लगेगा। सो फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए मेरा न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे, बाय बाय।